पति की लंबी आयु और सदा सुहागन रहने के लिए महिलाओं को इस तरीके से लगाना चाहिए सिंदूर। सिंदूर हर विवाहित महिला के सुहाग की निशानी होता है। हिंदू मान्यता के अनुसार विवाहिताओं के प्रतिदिन मांग में सिंदूर लगाने से उनके पति की उम्र लंबी होती है। वहीं सही तरीके से सिंदूर लगाने से पति पत्नी के बीच प्रेम बना रहता है और दोनों के रिश्ते के बीच दरार नहीं आती है। वहीं ये विवाहिताओं को अनेक तरह की बुरी बलाओं से भी बचाकर रखता है। पहले महिलाएं सीधी मांग में आधे सिर तक सिंदूर लगाती थीं, लेकिन अब इसका फैशन बदल गया है और आजकल विवाहिताएं केवल माथे पर सिंदूर की एक छोटी सी लाइन बना लेती हैं। वहीं जहां पहले सूखे सिंदूर का प्रयोग किया जाता था, अब ज्यादातर महिलाएं मांग में सिंदूर की जगह लिक्विड सिंदूर लगाने लगी है। आपको बता दें कि सिंदूर को किसी भी तरीके से लगाना सही नहीं होता है। हिंदू धर्म में सिंदूर कैसे लगाया जाए इसके बारे में भी बताया गया है। आइए आपको बताते हैं कैसे लगाना चाहिए सिंदूर। यदि आप एक हिंदू परिवार से हैं और एक विवाहित स्त्री भी हैं तो सिंदूर का क्या महत्व होता है यह हमें आपको समझाने की जरूरत नहीं है। हिंदू परिवार की महिलाओं के लिए सिंदूर किसी भी अन्य वस्तु से बढ़कर है। सुहागन स्त्री को अपनी मांग में सिंदूर इस तरह से लगाना चाहिए जिससे वो प्रत्यक्ष सभी को दिखाई दे। लेकिन बदलते वक्त के दौर में आजकल ऑफिस जाने वाली विवाहिताएं कुछ इस तरीके से सिंदूर लगाती हैं कि वह किसी को दिखाई ही नहीं देता है। आपको बता दें कि ये सही नहीं है। सिंदूर माथे पर हमेशा दिखता हुआ लगाना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार सिंदूर को हमेशा सीधी मांग में ही लगाना चाहिए, बिना मांग निकाले या उल्टी मांग में सिंदूर लगाना सही नहीं माना जाता है। गीला सिंदूर लगाने के बजाय सूखा सिंदूर सिंदूर लगाना चाहिए। इसी के साथ सिंदूर को सीधी मांग में आधे माथे तक लगाना चाहिए। हिंदू मान्यताओं के अनुसार यदि पत्नी के मांग के बीचों बीच सिंदूर लगा हुआ है तो उसके पति की अकाल मृत्यु नहीं हो सकती है। माना जाता है कि यह सिंदूर उसके पति को संकट से बचाता है। एक और मान्यता के अनुसार जो स्त्री बीच मांग में सिंदूर लगाने की बजाय किनारे की तरफ सिंदूर लगाती है, उसका पति उससे किनारा कर लेता है। इन पति पत्नी के आपसी रिश्तों में मतभेद ही बना रहता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार यदि स्त्री के बीच मांग में सिंदूर भरा है और सिंदूर भी काफी लंबा लगाती है तो उसके पति की आयु लंबी होती है। सिंदूर का महत्व बताने के लिए काफी है रामायण का ये प्रसंग। रामायण में एक प्रसंग आता है।
जब बाली और सुग्रीव के बीच युद्ध हो रहा था तब श्री राम ने बाली को नहीं मारा था। जब बाली के हाथों मार खाकर सुग्रीव श्री राम के पास पहुंचे तो श्री राम ने कहा कि तुम्हारी और बाली की शक्ल एक जैसी है, इसीलिए मैं भ्रमित हो गया। अब आप ही बताइए, श्री राम की नजरों से भला कोई कैसे छिप सकता है। कहा जाता है कि जब श्री राम ने यह देख लिया कि बाली की पत्नी तारा की मांग सिंदूर से भरी है तो उन्होंने सिंदूर का सम्मान करते हुए बाली को नहीं मारा था। दूसरी बार जब सुग्रीव ने बाली को ललकारा तब तारा स्नान कर रही थी। उसी समय प्रभु श्री राम ने देखा कि मौका अच्छा है और उन्होंने बाण छोड़ दिया। अब आप ही बताइए कि जब मांग में सिंदूर भरा हो तो परमात्मा भी उसके पति को नहीं मारते, फिर उनके अलावा ऐसा कौन करेगा। रामायण का ये प्रसंग निश्चित रूप से विवाहित महिलाओं के जीवन में सकारात्मक बदलाव ला सकता है। पति की लंबी आयु, उनके मान सम्मान और बेहतर वैवाहिक रिश्तों के लिए सही तरीके से सिंदूर लगाना बहुत जरूरी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।